अमेजिंग किसान फार्म पर 2020 अगस्त में मैंने ये कुछ बांस के पेड़ लगाए थे ये इस में लगभग सवा दो वर्स का या धाई वर्स का कह सकते हो बांस है जो मैंने टेस्ट के लिए अपने खेत की मेड़ पर लगाए थे ये देखें ये पीछे रोड है पुल है और पुल के पास में ये थोड़ी जमीन है ये मेरा खेत है एक जिसमें अब मैं गहूं बोओंगा और इसकी मेड़ पर मैंने ये बांस लगाए थे जब ये बांस सुरू हुए तो मेरी कुछ समझ में नहीं आया कि ये क्या है और क्यों इस तरह से निकल रहे हैं मैं आज इन बा बांस ये देखिए ये मेरी मेड़ की बिलकुल किनारे पर लगा हूआ है ये मैंने प्छले वर्स लगाया था और ये लखिबक सबावर्स का बांस है और जिसे मैं एकसर दिखाता रहता हूँ ये मेरी जो निम्भू की बाड़ है वो लगे हुई है मैं सोच रहा हूँ निम्बू की बार थोड़ी मेंटेन करने में कठीन हो रही है इसकी जगे बांस ही लगा दो आईए देखते हैं इन बांसों को किसान साथियो जब आप बांस लगाते हैं देखें यहां पर मैंने एक पेड लगाया था वो पेड था यह यह वाला पेड था यह यह पेड था जो मैंने लगाया था यह वाला यह देखें इसकी जड़ देखें नीचे से यह वाले इसके बाद में फिर कुछ और पोधे निकलेंगे जैसा यह वाले होंगे इन में आप यह इस तरह की नोड देखेंगे यह जो दिखाई दे रही है यह वाली नोड दिखाई दे रही है और जो original होगा उसमें भी यह नोड दिखाई देते हैं इसके बाद जब यह पोधा बड़ा हो जाता है इस से जो जितने भी बांस हैं भोजन मिलता है इसके बाद में आप देखिए थोड़ा ध्यान से, ये मैं दूर से दिखाता हूँ, ये वाले देखिए दोनों पेड़, ये ये देखिए ये अभी निकला है, ये एक दो दिन का है बास, ये इस तरह से निकलेगा, ये आपके बास है जो आपको आमदनी देंगे, इसी तरह से ये देखिए, ये सीधा और ये बहुत तेजी से बढ़ता है, ये यहाँ पर हो गाए, इसी प्रकार ये वाला बास देखिए, ये देखिए उपर हो, शुरू सुरू में मैं थोड़ा परिशान था कि इसमें से कौन सा बास है और क्या है, कुछ पर देखिए, ये पत्ते आत नोर्स होते हैं, और इसकी साथ में जो और भी होते हैं ये इस तरह के, ये इने भोजन देते हैं, और फिर जो प्रोड़क्ट आता है, वो इस तरह का आता है, ये देखिए, अब ये बढ़ता जाएगा उपर, ये ही मिलेगा, इसी प्रकार किसी भी गुच्छे में बांस पर बहुत सी वीडियो हैं, जो आपको बताती हैं, कि कितनी दूरी पर लगाना चाहिए, वो चैन आप श्रम करें, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ, कि आप अपनी मेड पर कुछ पोदे बांस के अवज से लगाएं, जहां तक आती है बात वराइटी की, तो ये ब लगबग पांच-पांच फुट पर लगवाए थे, तो मेड पर आप पांच फुट की दूरी पर लगा सकते हैं, और आप ये देखे कितनी अच्छी, इसकी जो हना मेरी, एक तरह से खेत का प्रोटक्शन हो गया इधर से, लगबग धाई साल हो, सवा दो साल हो, ये देखे कितने मोटे मोटे बांस हैं और आप गिनेंगे इन्हें तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, शात, आठ, नू, दस, ग्यारा, बारा, बारह बांस मेरे को ये दिखाई दे रहे हैं, और उपर देखे हैं कितने मोटे मोटे बांस हैं ये थोड़ा जो मेड है, इसके बाद यह थोड़ी नाला है तो यह उस तरफ को हो गए तो मैं यहां पर थोड़ी मिट्टी लगाऊंगा और जो बड़े-बड़े बांस हैं इनको काट लूगा और अपने काम में लाऊंगा यह धाई साल के बांस देखे आप और कित्रे बड़े-बड़े वाकई में जब यह चार स खेत की प्रोटेक्शन हुई है और दूसरा मेरे को एक अच्छे प्रोड़क्ट मिल रहे है यह नया है अभी चला है इसकी एक खास्यत और है जितना पुराना होता जाएगा तो जो उसके बाद में निकलेगा वो और मोटा बांस निकलेगा यह यह भी निकला हुआ है जबक आपके यह निकलेगे शुरू-शुरू में मुझे समझ नहीं आया कि एक में कुछ में यह नोड थी और कुछ सीधे चल रहे थी यह क्या है कहीं यह खराब तो नहीं है लेकिन नहीं जो यह बांस बाद में निकलते हैं जिनमें पत्ते नहीं होते शुरू में वो ही बांस हो और बाकी आपकी feeding route हो दिया है यह जो बास हैं जिनमें ये नोड हैं ये शुरू-शुरू के हैं और इनसे आप नए बास भी बना सकते हैं और इनमें मैंने कोई भी spray, कोई भी खाद, कुछ भी नहीं दिया जो पानी इस खेत को आया वो पानी हुआ और खाद कोई नहीं दिया देखें उपर कितरे अच्छे बास ने कर रहे हैं और मुझे लगता है कि अगले दो साल में अगर इने मैं नहीं छेड़ू तो बहुत अच्छे बास हो जाएंगे हैं बास पर मैं अभी कुछ और बाते पता करने की कोशिश कर रहा हूँ अगली कई वीडियो में ऐसी बाते में नहीं मिली होगे धन्यवाद नमस्कार चैहिंद जै भारत बंदे मात रहूं